हालो एबरिबन कैसे हैं आप साब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज बनाने जारी हों बिलकुल ही नए तरीके का डूर मेट इससे आप टेबल मेड़ी बना सकते हैं या पूजा का आसन बना सकते हैं और इसे बनाने के लिए मैंने पांच कलर की बूल ली है औ लाकि हमारे वीडियो का नौटी विकेशन आप तक पहुंच सके तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखिए इसमें एक ही जॉइंट है यह बाहर साइड से आपको राउंड में दिखेगा और अंदर देखिए यह चौकोर सा दिखेगा यह देखिए चार-चार फ फंदे में बता रहे हैं और आपको फंदे ऐसे ही लेने हैं जैसे हमने यहां पे 14 फंदे पिंक कलर से लिए इसके आदे फंदे हमने यहां पे लिए और आदे लेने के बाद एक हमने एड कर लिया तो 8 फंदे हमने यहां पे लिए 14 और 7 और 8 इस तरह ऐसे फंदे आप जितन पाँच छे साथ ये देखिए जैसे हमने यहां से देखिए पहले ये बाले 14 फंदे फिंग कलर से फिर 7 फंदे ये हमने यलो कलर से और 8 फंदे ये ब्लैक कलर से तो देखिए इस तरह से हमें हमारे फंदे यहां पे हैं तो अब हमने यह 7 फंदे बुने, एक फंदा हम यलो से बुन लेंगे, अब 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 बुने, इसको हमें अधर करेंगे, अब यहां से हम पिंक कलर से बुनेंगे, एक यलो बाला हम उपर के साइड को एड़ कर लेंगे, जासे हमने इधर किया, अब देखें, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, तेरे फंदे हमने बुने और दो बीना बुने छोड़ दिये, यहीं से हम इसको पलट लेंगे और इधर से जो जैसा है उसको हम बैसे ही बनाते हुए जाएंगे लाश्ट तक, यह देखें, पिंक कलर है, उसको हम पिंक से बुन लेंगे, यलो है, उसको हम यलो से और ब्लेक से, सीदे की जो रो है, सेम तरीके से बुनी जाएगे, यहाँ पे हम आपको ऐसे, देखें, इसको आपको ऐसे क्रोस कराना है, और यह वाले यलो से बुनने हैं, तो यह रो हम ऐस से ही complete कर देखिए उल्टे तरप की दूसरी रो यहां समने एक फंदा उता रहा दो तीन चार पाच छे शे फंदे बुने एक फंदा ऊपर के साइड हम बढ़ते जाएंगे इसको हमने ऐसे किया एक दो तीन चार पाच छे और साथ साथ फंदे हमने बुने अब एक फंदा यलो दो बाला हम पिंक से कर लेंगे फिर से एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारे और बारे दो हमने फिर से छोड़ दिये हैं इसे हम इसको पलट लेंगे इदर की रो कंप्रीट कर लें अब हम उल्टे तरप पे आ गए हैं तो यहां से हम इस फंदे को लेंगे उ दागा अपने तरप करके दो तीन चार पाच फंदे बनेंगे और इसको हम यलो से बना लेंगे एक दो तीन चार पाच छे साथ बनेंगे अब यहां पे हम इसको इधर कर लेंगे, यहां से एक फंदा पिंग कलर से बना लेंगे, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, अब दो हमने फिर से छूट दिये, तो यहां पे दो, दो, चार, दो, छे, छे, छे फंदे छूट गए, अब देखिए, इ यह तीन फंदे रह जाएंगे, एक बार हम यह दो बार और कर लेते हैं, और दो बार और फंदे दो, दो करके हम छोड़ देंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे, यहां ब्लैक के तीन फंदे बचेंगे, एक बार हम यह वाला यलो कर लेंगे, फिर उसके दो बारा से यह कर ल यह हैं और लाश्ट के तीन फंदे तक हमने यहां पर अभी बना लिया तो अब देखिए यहां से इसको हम उतारेंगे भागा अपने तरफ दो बुने और इसको हम ऐसे कर लेंगे यहां पर हम एक यह ब्लैक वाला येलो बना लेंगे अब दो तीन चार पाच छे और साथ साथ बुनने के बाद अब देखिए हम यह वाला कलर एड कर लेंगे यहां से यह देखिए एक हमने कर लिया यलो बाला अब देखिए दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस यह देखिए दस फंदे यह बिना चूटे वाले और यह वाले फंदे जो हैं इनको भी हम इसी से बुन लेंगे इस रो में क्योंकि हमने हाफ हाफ कली बना रहे हैं दोनों कलर से तो इस रो में आपको यह सब फंदे जो हैं छूटे वाले इनको भी बना लेना है और लाश्ट तक इसको ऐसे ही बना के कंप्लीट करना है तो देखिए यहां पे हमने यह बना लिया और देख अब इदर की रो जो जिस कलर से है उसको हम लाश्ट तक बुन लेते हैं आप देखिए यहां से लेकर यहां तक हमने यह इस तरह से बना लिया तो देखिए आप यहां तक यह बन गया है अब यहां पे हम यह वाला कलर रेड वाला एड करेंगे तो आपको ध्यान देना है हम हम नोतारा एक बुना एक हम यलो बाला कर लेंगे और देखिए यहां से एक दो तीन चार पाच छे छे फंदे बुने अब यह बिलू बाला एक यह हम रेड बुन लेंगे यहां पर ध्यान देजिए आप नहीं तो आपका यहां से ही गड़बड़ हो सकता है तो इस रो को आप अच्छे से देखिए तो यहां से देखिए अब एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ और नो नो फंदे तक हमने बुना जहां तक फंदे बिना चूटे थे वहीं तक अब हम पलट लेंगे यहां से और आप देखिए यहां पर जो जिस कलर से है उसको हम बैसे ही बुनके पलटे तरफ से अब हम यहां पर एक दो तीन एक फंदा और ब्लैक से बना लेंगे अब देखिए यहां से हम एक दो तीन चार और पांच पांच फंदे हमारे पास रह गए यह इसके अब देखिए यहां पर एक फंदा था हमारे पास यह इसको हम बैसे कर लेंगे ताकि यह बोलना रहा है अब देखिए एक था एक और हम बुन लेंगे रेड से उसके बाद हम बिलू से बुनेंगे तो यहां से देखिए एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ आठ बुने दो हम आगे से ले लेंगे ऐसे उसके बाद हम यहीं से पलट लेंगे अब इधर की रो हम ऐसे ह पूरा कर लेंगे तो देखिए सीधिये तरफ से हमने complete कर लिए उल्टे तरफ से यह फंदे बुन लिए एक फंदा हम यलो से बुन लिए अब यहां पर एक दो तीन चार चार फंदे रह गए अब देखिए इसको मिदर करेंगे और यहाँ पे फंदे बढ़ते जाएंगे तो यह एक फंदा आपने फिर से कर लिया तो तीन हो गए अब देखिए यहाँ से हम बिलू कलर से बनेंगे ऐसे दो तीन चार पाँच छे पलट लेंगे यहाँ पे जो जिस कलर से है उसको हम वैसे ही बनाएंगे तो देखिए सीरे तरफ से हम नहीं यह रो कम्प्रीट कर ली आप देखिए उल्टे तरफ से बापस हम सेम तरीके से अभी बनाएंगे तो देखिए यह दो फंदे और दो फंदे दो हम चार फंदे और लेंगे और इधर ये दो फंदे ऐसे हो जाएंगे इस कलर से तो इतना हम कर लेते हैं फिर हम आपको ये आगे का दिखाते हैं लाश्ट में यहाँ पर दो फंदे रह जाएंगे तो देखिए लाश्ट में हमारे पास ये दो फंदे रह गए हैं और देखिए यहाँ पर इसको हम उतार लेंगे और यहाँ से देखिए दो तीन चार पाँच छे साथ और देखिए ये आठ आठ हो फंदे ये ब्लैक से हो गए हैं अब देखिए इसको में दर करेंगे और यहा चार पांच छह फंदे यह हो गए अब देखें यहां से हम बापस यह वाला कलर एड़ करेंगे अब यहां से फिर से यह दूसरी कलियर स्टार्ट हो जाएगी अब यहां पे दो चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे और चवदे यह देखें अब मेरे पास उतने ही फंदे बचेंगे जैसे आपके फश्ट रो में होंगे तो चवदा फंदे आपके यह पिंक आगए और देखें इसको हम इधर से उतार लेंगे और इस साइड की रो हम ऐसे ही कम्प्लीट करेंगे जो जिस कलर से बना है उस कलर से बनाते हुए जाएंगे हम तो आप देखिए यहां पर सेम ऐसे ही फंदे आप फिर से आगए अब यहां से दूसरी कली स्टार्ट हो जाएगी तो अब हम एक एक फंदा इधर से यह रेड वाला पिंक से बुनते जाएंगे और इधर यह ब्लेक वाला रेड से बढ़ाते हुए जाएंगे तो देखिए ऐसे ही हम इसको बना के कम्प्लीट करेंगे जैसे देखिए यह वाले फंदे अभी आपके पास इस तरह से आ गए हैं अब इधर से एक फंदा बढ़ाते हुए जाएंगे तो यह हाप कली बन जा करती है तो ऐसे ही हम इसको कम्प्लीट करेंगे तो देखिए यहां पर हमने इसको बना के कम्प्लीट कर लिया लास्ट में आपका यह वाला पार्ट थोड़ा सा ऐसे आएगा क्योंकि तभी यह इस तरह से जब यह इसकी सिलाई होगी तो यह पूरा हो जाएगा देखिए त और देखिए पता नहीं चलेगा आपने यह कहां जॉइंट किया है तो इस तरह से आजाएगा अब देखिए हमने यह वाली कली कंप्लीट कर लिए अभि हां से हम सारे फंदे जो जिस कलर से हैं उसी कलर से हम इसको बंद कर लेंगे आइसे दो काई करते हुए सारे बंदे हम बंद करेंगे आइसे देखिए पूरी रो हम ऐसे ही इनको बंद करते हुए जाएंगे अब देखिए इस वाले जो ये वाला फंदा है इसको हम ऐसे निकाल लेंगे पहले द्दागा इधर लाएंगे ये दो फंदे जो है हम इनको yellow color से बंद करेंगे ताकि आगे हमें yellow लगाना है यहां से देखें यह ऐसे आजाएगा तो यह कली जो है clear आजाएगे आपके दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, साथ में भंदा जाम करेंगे तो ब्लैक वाला धागा आगे लाएंगे, ऐसे देखें, यह दो काई कर दिया, यह से अब हम ब्लैक कलर से बंद कर देंगे, और यह वाले धागे थोड़े लंबे कट करने हैं, क्योंकि आप सेम धागे से सिले तो यह पता नहीं चलेगा आपको कहां से सिला हुआ है, ऐसे, यह देखें, यहां तक हमने यह कर लिया, अब हम कट कर लेंगे यह दागा, आप देखें, हम इसकी सिलाई करेंगे, तो इस बाले धागे को हम ऐसे पहले जॉइंट कर लेंगे, यह देखें, यहां पर ऐसे बंद लिया, उसके बाद हम यह लंबे वाले धागे में ऐसे डालेंगे, देखें धागा, और यहां से हम यह ब्लैक कलर से सिलेंगे, और पखा दिया यहां से ताकि अच्छे से यह सिल जाए आपका यहां से यहां से यहां पर यहां से मिला के पकड़ लेना है आपको इसको हम यही पर पका करके छोड़ देंगे बाद में नौट लगाएंगे अभी यलो बाले दागे को लेंगे अभी यलो बाला लगा लेंगे इसमें यहां से यहां से अच्छे से हम इसे टांक लेंगे यहां पर अब यहां से हम इस कलर से सिल लेंगे यह पिंक कलर वाला है जो इसको लेंगे यह देखें यहां से ही जो होल है इसको आप चाहें तो ऐसी बंद कर सकती है या फिर आप चाहें तो फ्राबर बगेरा लगा सकती है या पर पॉम पॉम लगा सकती है अगर आपने टेविल मेट बनाया तो या फिर आप दोर मेट बना रहे हैं तो फिर आप ऐसे ही हूल बंद कर सकते हैं साड़ी से या चुन्नी से बनाएंगे तो देखें तो हम भो भी आपको तरीका बता देंगे इसमें क्यों हो गया अब देखें जो यह ऐसे बचेगा तो इसको आप अगर साड़ी से बना रहे हैं तो ऐसे करके और देखें इस तरह से पूरा राउंड में इसको खीच तो अपने आप ऐसे बंद हो जाएगा यह क्रूशिया से भी आप कर सकते हैं यह इस तरह से